तो क्या हाल है आप सबका दोस्तों होफुली आप सबका हाल बहुत ही अच्छा होगा आज के वीडियो में हम डबा खोल सहरेमनी करेंगे और अगर आप देखे ना तो ओनर ने इस बार फ्रेंट पर फोन की फोटो दी है जोगी है ब्लू कलर में बट हमारे पास डिफरेंट है साइड में ओनर एटैक्स उपर की तरफ अगर आप देखे न तो यहां पर इसकी प्राइज लिखी हुई है 17,999 बट मैंने इसे 15,000 में लिया है सब भी लेंगे मैंने थोड़े ना लिया और हमने इसे मंगवाया है ब्लैक कलर में क्यूंकि जो ब्लू कलर था वो सब के पास और थोड़ी सी सील यहां से उद्री सी हुई है वो देख लेंगे कुछ स्पैक्स दिये गया वो तो मैं आपको अच्छे से बताऊंगा दोस्तों मुझे पता है कि मैं लेट हो गया हूँ इस अन्बॉक्सिंग के लिए बट ट्रस्ट करिएगा मैं अपनी तरफ से पूरी ट के लिए साइड में रखते ठंडा ठंडा पड़ा क्योंकि आज कल मौसम काफी ठंडा हो गया यहां पर कुछ आयम यही स्टीकर्स हैं इसके और इसके अंदर होगा एक हार्ड केस हार नहीं है इस बार देखने को लग रहा है सिम इजक्टर टूल दिया गया है उसके बाद य यह तो है इसके बॉक्स के कॉंटेंट्स और अभी दो और पड़ें वैसे अगर हम इसका दोस्तों चार्जर देखे ना तो यहां पर पांच वोल्ड दो अम्पीर का आपको एक चार्जर मिलता है और जो आपको केबल मिलती है वो डिसेंट सी क्वालिटी की माइक्रो हाला कि बहुत ही जदा सटल है थोड़ी सी है बट काफी अच्छी लग रही है इस स्टिकर को भी उतार देते हैं और दोस्तों डेफिनेटली आपके जो भी इस डिवाइस के रिलेटेड कोशन है ना सभी के सभी कॉमें सेक्शन में मेंशन कर दो आपको पता है आपके लिए एक special FAQ वीडियो आती है जो अभी वीडियो रॉकेस्ट है सब कुछ नीचे कॉमें सेक्शन में लिख दो और दोस्तों यह जो है आपका Honor Atex है हमारे पास जो है Realme 2 Pro भी पढ़ा हुआ है Moto One Power भी पढ़ा हुआ है और OnePlus 6 भी पढ़ा है इतने सारे फोन मैंने आपके लिए लि भाना चाते हो definitely comment करके जाना और जो इस डिवाइस के पहले थोड़ से लग तो बहुती सुंदर रहा है इस ब्लैक कलर में हलाकि blue भी काफी इच्छ है साइड में भी metal दिया गया काफी बढ़िया फील आ रही है weight काफी अच्छी से distribute किया गया तो अभी इसे जल्दी से हम क्य करते हैं boot और उतने time में आपको इसके specs और physical overview बताता हूँ तो दोस्तो अब अगर मैं Honor ATX के physical overview की बात करूँ ना तो ये device में सबसे पहले आपको vertical orientation में dual rare cameras देखने को मिलते हैं और ये design काफी अच्छा लग रहा है साथ में इनकी LED flash और AI cameras की branding दी गई है इस device का जो fingerprint scanner है वो सही location पर दिया गया bottom side में Honor की branding है यहाँ पर अगर मैं इस back की बात करूँ ना तो ये जो glass की backup बहुत classy लगती है बहुत stylish लगती है bottom की side micro USB jack headphone jack speaker और primary microphone आपको देखने को मिलते है left hand side आपको SIM card tray देखने को मिलती है उपर की side आपका secondary noise cancellation microphone present है right hand side आपको देखने को मिलेगा power button और volume rocker जिनकी tactile feel बहुत अच्छी है front की side आपको छोटी सी notch देखने को मिलेगी जिसमें है 16 megapixel का front camera earpiece और sensor और उसके बाद 6.5 inch की बहुती छोटे bezels वाली display आपको देखने को मिलती है overall जो device की in-hand feel वो काफी बढ़िया है दोस्तों अगर मैं on a rate X के specs की बात करूँ ना तो आपको इस device में 6.5 inch की 19.5 ratio 9 full HD plus IPS LCD पैनल वाली display मिल जाती है यह device जो है Kirin 710 processor के साथ run करता है Mali G51 MP4 GPU के साथ आपको इसमें 4GB RAM, 6GB RAM या फिर 8GB RAM के option मिलते हैं 64 या फिर 128GB internal storage के साथ जो rare camera है वो 20 plus 2MP का F1.8 के aperture के साथ आपको 16MP का front camera भी देखने को मिलते है इस device को power करती है 3750 mAh की battery और यह device run करता है Android Oreo के उपर जिसके उपर M.E.O.I. Custom Skin लगा हुआ है और दोस्ते यह जो Honor 8X है अभी अभी बहुत ही जल्दी boot हो गया तो सबसे पहले आपको एक चीज़ बताना चाता हूँ कि इसके जो bezels है न ट्रस्ट में बहुत चोटे है यहां पर इसकी bottom chin है वो काफी चोटी दी गई है अगर मैं ऐसे compare करूँ definitely तो bottom chin काफी चोटी है realme 2 pro से भी और हाथ में काफी यह अच्छा device फील हो रहा है थोड़ा सा यह न थोड़ा सा device definitely बड़ा है क्योंकि display बड़ी आती है बड़ देने के अच्छा फील हो रहा है और अगर आपको मैं जल्दी से सिम ट्रे दिखाऊना तो हमें सिम ट्रे की जो configuration मिलती है वो कैसी मिलती है तो अच्छी बात है कि हमें regular मिलने चाहिए जो मुझे पता है जी हाँ अब दो सिम के साथ एक micro sd card लगा सकते है जो की बहुत ही बढ़िया बात है और अगर मैं इस case की fit and feel की भी बात करूँ न तो दोस्तो हाँ ये case आपको silicon का मिल तो जाता है बट मैं आपको बोलूँगा कि कुछ अच्छी quality का case ले लो क्योंकि ये glass का phone है और इसके जो यहाँ पर है न इतनी बड़िया protection नहीं है हाला कि free के हिसाब से ये अच्छी quality का case है Xiaomi से बहतर है और दोस्तो जैसे कि आप यहाँ प बात करूँ तो आपको सारे के सारे feature मिल जाते हैं definitely मुझे comment section में बताना क्या आपको वीडियो देखने है इस पर क्या आपके doubts है एक FAQ वीडियो special आपके लिए यहाँ पर दोस्तो कुछ apps जो है pre install करके दिये गए अगर मैं इन्हें delete करने के कोशिश करूँ तो yes आप इन्हे कर पाते हैं जो की एक अच्छी बात है और दोस्तो मैंने इस डिवाइस में अपना fingerprint और face unlock दोनों एड कर लिए और अगर मैं जाके देखू हूं तो यह जो डिवाइस है काफी जल्दी से fingerprint से भी unlock कर देता है और अगर मैं इसका face unlock देखू तो वो भी काफी तेज है जैसे कि आपने देखा जैसे ही मैंने अपना चेहरा इसको दिखाया तो यह काफी जल्दी से unlock हो गया overall जो इसकी display quality आप देखी सकते है कि काफी बढ़िया लग रही है और wallpapers लगा के check करेंगे जल्दी से देखते हैं इसके camera में हमें क्या features देखने को मिलते है तो ऐसा कुछ interface है इस हमने Honor Atex के front और rear camera से लिए हैं यह जस्ट एक initial sample है ताकि आपको पता लग सके कि इसकी quality कैसी है वैसे अगर आप future में जो भी वीडियो इसमें देखना चाहे वो आप नीचे comment section में definitely comment कर सकते हैं और दोस्तों फिलाल के लिए ना इस Honor Atex की जो unboxing थी उसमें केवल इतनी था व अब हम मिलेंगे अगले वले वीडियो में